डियर स्टूडेंट्स, हम पढ़ रहे थे पाइला के बारे में और कल हमने इसके सेल यानी कवच और इसमें डाइजेस्टिव सिस्टम के बारे में पढ़ा था। आज हम पढ़ेंगे रेस्पिरेशन के बारे में। तो इसमें रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स के रूप में एक टिनिडियम या गिल पाया जाता है, एक पल्मोनरी सैक यानी फुफ्फुसीय कोष और लंग पाया जाता है, फुफ्फुस पाया जाता है और एक जोड़ी इसमें न्यूकल लोब्स उपस्थित होते हैं। तो सबसे पहले है इसका टिनिडियम और गिल। यह एक्वेटिक रेस्पिरेशन के लिए, जलीय श्वसन के लिए यह अंग काम आता है और मेंटल कैविटी के ब्रैंकियल चैम्बर के पृष्ठ पार्श्व दीवार पर यह स्थित होता है। इसमें ट्राइएंगुलर लीफलेट्स की एक लंबी श्रृंखला पाई जाती है। तो ट्राइएंगुलर लीफलेट्स या जिनको लेमेली कहते हैं, जो कि एक दूसरे के पैरेलल स्थित होती है और ये मेंटल वाल के द्वारा ब्रॉड बेस इनका जो है वो मेंटल वाल के द्वारा चिपका हुआ या जुड़ा हुआ रहता है और इनका शीर्ष भाग जो है वो ब्रैंकियल चैम्बर में स्वतंत्र रूप से लटका हुआ होता है। इनकी जो लेमेली की अटैचमेंट की लाइन जो है मेंटल वाल के साथ में, उसको टिनिडियम एक्सिस कहते हैं। और टिनिडियम एक्सिस में एफरेंट ब्लड वेसल जो कि डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लाती है और एक इफरेंट ब्लड वेसल जो कि ऑक्सीजनेटेड ब्लड को ले जाती है गिल्स से हार्ट में। ये दो इसमें ब्लड वेसल्स टिनिडियम एक्सिस में पाई जाती हैं। सभी गिल लेमेला जो हैं वो बराबर साइज़ के नहीं होते हैं। मध्य वाले गिल लेमेला सबसे लंबे होते हैं और किनारों पर धीरे धीरे वो छोटे होते जाते हैं और इस प्रकार के गिल को मोनोपेक्टिनेट गिल कहते हैं। प्रत्येक लेमेला में ट्रांसफर्स रिजेज या प्लीट्स पाए जाते हैं उसके एंटीरियर एंड पोस्टीरियर सरफेस पर। ये प्लीट्स जो होते हैं ये लो रिजेज होते हैं जिनकी साइज़ जो है बेस टू टॉप धीरे धीरे कम होती जाती है, क्योंकि लेमेला की साइज़ भी जो है नीचे की तरफ ज़्यादा चौड़े होते हैं, ऊपर की तरफ संकरे होते हैं। और प्रत्येक रिज में ब्लड वेसल की ब्रांचेज उपस्थित होती है, शाखाएं उपस्थित होती है। Each lamella has a smaller right side which receives blood from the efferent vessel is called the efferent side. और इसका जो लेफ्ट साइड है वो लॉन्गर होती है जिससे कि ब्लड इफरेंट वेसल में जाता है, इसलिए इसको इफरेंट साइड कहते हैं।
Ctenidium of Pila, though situated on the right side of the animal, is morphologically the gill of left side. तो टेनिडियम जो है वो राइट साइड में होता है और गिल जो होता है वो लेफ्ट साइड में होता है, which has shifted to right on account of development of an extensive pulmonary sac of the left side, जो कि राइट साइड में शिफ्ट हो जाता है हाँ, जब पल्मोनरी सैक जो है लेफ्ट साइड में डेवलपमेंट के समय में हाँ, होता है। This is shown by the blood supply and the innervation of ctenidium and is further confirmed by the situation of the osphradium, uh, which still retains its original position of the left side of the animal. क्योंकि इसमें टॉर्सन की क्रिया पाई जाती है पाइला में, तो इसमें ऑस्फ्रीडियम जो है वो अपनी ओरिजिनल लेफ्ट साइड में ही पाया जाता है। Histologically, each lamella appears to be a hollow cavity lined on either side by the epithelium containing non-ciliated columnar cells, ciliated columnar cells and a few glandular cells. तो इसका जो प्रत्येक लेमेला होता है उसमें होलो कैविटी पाई जाती है जिसके बाहर की तरफ एपिथेलियल सेल्स होती हैं और ये सेल्स तीन प्रकार की होती हैं। एक तो नॉन सीलिएटेड होती है columnar cells, ciliated columnar cells होती है यानी अपक्ष्माभी स्तंभी कोशिकाएँ, पक्ष्माभी स्तंभी कोशिकाएँ और कुछ इसमें ग्रंथिल कोशिकाएँ पाई जाती हैं। The epithelial layer is followed by a thin basement membrane, इसमें पतली आधारी कला होती है, below which are found connective tissue cells having scattered nuclei and oblique muscle fibres, जो कि टिनिडियल एक्सिस बनाता है। सेकंड है रेस्पिरेटरी ऑर्गन में पल्मोनरी सैक और लंग। एक क्लोज्ड कैविटी, एक थैले के समान आ, के बंद कैविटी होती है आ, जो कि मेंटल के डोर्सल वाल में हैंग यानी लटक रही होती है पल्मोनरी चैम्बर के अंदर। The dorsal wall of pulmonary sac is densely pigmented while the ventral wall is creamy white. तो पल्मोनरी सैक का जो पृष्ठ भित्ति है वो तो गहरी गहरे वर्ण की वर्ण की होती है और इसकी वेंट्रल जो वाल है वो क्रीमी वाइट कलर की होती है। The walls of the sac are highly vascular, richly supplied with blood vessels. तो इसकी दीवारें जो हैं वो अत्यधिक संवहनीय होती हैं जिसमें कि रक्त वाहिकाओं का जाल बिछा हुआ होता है। The pulmonary sac communicates with the pulmonary chamber of the bronchial cavity. तो पल्मोनरी सैक जो है वो हाँ, पल पल्मोनरी चैम्बर, ब्रैंकियल कैविटी के पल्मोनरी चैम्बर के साथ में कम्युनिकेट करता है by an aperture known as pneumostome, pneumostome के द्वारा। थर्ड है nuchal lobes. Right and left pseudepipodia और nuchal lobes are fleshy and highly contractile processes of the mantle on either side of the head. तो ये हेड के दोनों तरफ स्थित होती है, फ्लैशी होती है और हाईली कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोसेस होती है। They form elongated funnels और siphons during respiration for entry and exit of water. तो यह पानी के अंदर आने के लिए और जाने के लिए फनल्स या साइफन्स बनाने का कार्य करती है। नेक्स्ट है इसका डायग्राम दिखाया गया है। इसके डायग्राम में फर्स्ट जो डायग्राम है वो है मोनोपेक्टिनेट टिनिडियम का दिखाया गया है। तो इसमें लेमेली जो है, बीच वाली लेमेली साइज में सबसे बड़े आकार की है, सबसे लंबी है और किनारे की तरफ जैसे जैसे लेमेली जाती है वैसे वैसे लेमेली की साइज छोटी होती जाती है। आ, पीछे की तरफ आ, क्योंकि यह मेंटल कैविटी की वाल के साथ में चिपकी हुई रहती है तो इस वाल जहाँ पर इनका संयोजन होता है इसको टिनिडियल एक्सिस कहते हैं। बी डायग्राम में दिखाया गया है stereogram of show water current through gill lamellae. तो यहाँ पर ऊपर की तरफ एफरेंट ब्लड वेसल है, नीचे की तरफ इफरेंट ब्लड वेसल है और बीच में यह टिनिडियल एक्सिस है और गिल लेमेला को दिखाया गया है। तो गिल लेमेला टिनिडियल एक्सिस के साथ में जहाँ पर संयोजन में वहाँ पर चौड़े होते हैं और इसका जो फ्री एंडिंग है वो संकरा होता है। तो बीच में ट्रांसवर्स प्लीट्स को दिखाया गया है, इसकी इफरेंट साइड है और इसकी एफरेंट साइड दिखाई गई है। तो बीच में यहाँ पर ब्लड वेसल्स का जाल बिछा हुआ है, तो इसके द्वारा जो है अशुद्ध रक्त आता है और यहाँ पर जल के साथ में आने वाली ऑक्सीजन इस ब्लड के अंदर प्रवेश करती है और यह रक्त शुद्ध हो जाता है और यह शुद्ध रक्त जो है इसमें से वापस हार्ट की तरफ जाता है। सी डायग्राम जो है इसमें दिखाया गया है ये single lamella to show flow of blood within it. तो इसमें सी डायग्राम में दिखाया गया है कि एफरेंट ब्लड वेसल जो है वो अशुद्ध रक्त ला रही है जो कि इसके अंदर बह रहा है। बीच में जो है ट्रांसवर्स प्लेट्स जहाँ पर इसकी ब्रांचेज हैं तो उसके थ्रू भी बह रहा है और इस दौरान जल के साथ में आई हुई ऑक्सीजन जो है वो इसके साथ में घुल जाती है और इफरेंट ब्लड वेसल की सहायता से यह ब्लड टू हार्ट या हृदय की तरफ जाता है। डी डायग्राम जो है a lamella in T S, T S दिखाया गया है लेमेला का। तो इसमें तीन प्रकार की सेल्स दिखाई गई हैं, ciliated epithelial cells, सीलिया दिखाए गए हैं, नॉन सीलिएटेड एपिथेलियल सेल्स। और तीसरी कुछ कोशिकाएँ जो इसमें होती हैं वो ग्लैंडुलर सेल्स होती हैं। और नीचे की तरफ बेसमेंट मेम्ब्रेन है, कनेक्टिव टिश्यूज़ है, मसल फाइबर्स है, पैलियल एपिथेलियल है, ये सारे के सारे मिलकर के टिनिडियल एक्सिस प्लस मेंटल जो है इनका भाग है। नेक्स्ट है मैकेनिज्म ऑफ रेस्पिरेशन। तो इसमें दो प्रकार का रेस्पिरेशन पाया जाता है, क्योंकि पाइला जो है वो जल में भी रहता है और ज़मीन पर भी रह सकता है। तो फर्स्ट है इसमें एक्वेटिक रेस्पिरेशन। जब स्नेल या पाइला जो है वो तालाब के पेंदे में हो या यह फ्लोट कर रहा हो, तैर रहा हो, या फिर आधे जल के बीच में जो है सस्पेंडेड हो, या फिर यह प्लांट्स के या वीड्स के साथ में जल के अंदर अटैच्ड हो, इस समय इसका सिर और फुट जो है वो फुल्ली एक्सटेंडेड होते हैं और दोनों न्यूकल लोब्स जो हैं वो भी साइज़ में बड़े हो जाते हैं। लेफ्ट लोब जो है वो डिस्टिंक्ट गटर का काम करता है, जिसमें से कि वाटर करंट जो है वो फ्लो होता है। तो वाटर करंट यहाँ से होते हुए लेफ्ट न्यूकल लोब से होते हुए अंदर की तरफ प्रवेश करता है और सबसे पहले यह ऑस्फ्रीडियम के संपर्क में आता है। तो ऑस्फ्रीडियम जो है वो कीमो रिसेप्टर ऑर्गन की तरह काम करता है, जो कि नेचर ऑफ वाटर को चेक करता है। It enters the mantle cavity, यहाँ से यह मेंटल कैविटी में प्रवेश करता है और टिनिडिया से होते हुए यह एपिटीनिया से होते हुए यह ब्रैंकियल चैम्बर में प्रवेश करता है और endothelial layer to bath endothelial layer blood space of the ctenidium. तो यह टिनिडियम की जो एंडोथीलियल लेयर है ब्लड स्पेस की, तो उसके ऊपर यह बहता है। Then the current passes out through the right nuchal lobe, और राइट न्यूकल लोब से होते हुए जल बाहर की तरफ निकलता है। टिनिडियम जो है वो ऑक्सीजन जल धारा में से ऑक्सीजन को ग्रहण करती है और कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो जल के साथ अंदर डिफ्यूज हो जाता है या विसरित हो जाता है। सेकंड टाइप का रेस्पिरेशन है एरियल रेस्पिरेशन, वायवीय श्वसन। तो पल्मोनरी सैक के द्वारा या लंग के द्वारा होता है और यह भी दो तरीकों से होता है। जब स्नेल जो है वो पानी की सतह के ऊपर होती है तो इसकी लेफ्ट न्यूकल लोब जो है वो ट्यूब के समान काम करती है और एयर को अंदर की तरफ खींचती है। तो एयर जो है वो पल्मोनरी चैम्बर के अंदर, फुफ्फुस कोश के अंदर जाती है, आ, तब उसके बाद में यह लंग में जाती है और ब्रैंकियल चैम्बर में जो है उसको एपिटीनिया के द्वारा बंद कर दिया जाता है। तो जब वायवीय श्वसन हो रहा होता है तो एपिटीनिया ब्रैंकियल चैम्बर को बंद कर देता है।
तो पहला है कि जब यह पानी की सतह के ऊपर होता है। सेकंड है when the snail comes on land, जब यह ज़मीन के ऊपर आती है, it takes in air directly into its lungs through the mantle cavity and no siphon is formed by the left nuchal lobe. तब यह डायरेक्ट मेंटल कैविटी के द्वारा जो हवा को लंग, जो वायु को लंग के अंदर ले लेती है, तो इस समय लेफ्ट न्यूकल लोब के द्वारा साइफन नहीं बनता है। तो दोनों प्रकार के एरियल रेस्पिरेशन में आ, लंग की मसल्स में अल्टरनेट रूप से कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन होता है। आ, जब मसल, लंग की मसल कॉन्ट्रैक्ट होती है तो कैविटी की साइज़ बड़ी हो जाती है और एयर अंदर की तरफ ली जाती है। जब मसल रिलैक्स होती है तो लंग डिक्रीज हो जाता है, जिससे कि एयर को वापस बाहर की तरफ निकाला जाता है। Inward and outward movement of the head and foot also help in the process of taking in air. इसका हेड और फुट जो है उसका इनवर्ड और आउटवर्ड मूवमेंट जो है वो भी वायु को अंदर लेने में मदद करते हैं। जब इसमें एस्टिवेशन की क्रिया होती है तब भी इसमें पल्मोनरी रेस्पिरेशन होता है या वायुवीय श्वसन होता है, और तब इसमें पल्मोनरी सैक में जो वायु पहले से सुरक्षित रखी हुई है उस वायु का उपयोग किया जाता है। यहाँ पर डायग्राम में दिखाया गया है कि किस प्रकार से इसमें एक्वेटिक रेस्पिरेशन और एरियल रेस्पिरेशन होता है। तो फर्स्ट है ये डायग्राम जो है इसमें एक्वेटिक रेस्पिरेशन का दिखाया गया है। तो इसमें लेफ्ट न्यूकल लोब जो है यहाँ से वाटर करंट अंदर की तरफ प्रवाहित होता है, यह ऑस्प्रीडियम के संपर्क में आता है जो कीमोरिसेप्टर की तरह कार्य करता है। यहाँ से होते हुए यह एपिटीनिया से होते हुए यह मेंटल कैविटी के अंदर प्रवेश करता है और यहाँ से यह जो टिनिडियम के ऊपर से होकर के बहता है और टिनिडियम के द्वारा इसमें जो ब्लड वेसल्स की एंडोथीलियम है वो ऑक्सीजन को अंदर की तरफ ले लेती है और कार्बन डाइऑक्साइड को डिफ्यूजन के द्वारा इसकी जल धारा के अंदर छोड़ देती है और राइट न्यूकल लोब के द्वारा वाटर वापस बाहर की तरफ निकल जाता है। बी डायग्राम जो है ड्यूरिंग एरियल रेस्पिरेशन वायुवीय श्वसन के दौरान, तो यहाँ पर लेफ्ट न्यूकल लोब जो है यह साइफन की तरह काम करता है और एयर करंट अंदर की तरफ प्रवेश करता है और अंदर की तरफ जो है पल्मोनरी सैक है और इस पल्मोनरी सैक में जो वायु प्रवेश करती है और इस वायु को ब्लड वेसल्स की सहायता से ग्रहण कर लिया जाता है और कार्बन डाइऑक्साइड को वापस बाहर की तरफ निकाल दिया जाता है। नेक्स्ट डायग्राम है Up pila with its siphon up for breathing air. तो जब यह जल की सतह के ऊपर होता है तब यह अपने लेफ्ट न्यूकल लोब को साइफन की तरह काम करता है और ऊपर की तरफ रखता है, जिससे कि वायु अंदर की तरफ प्रवेश करती है और यह पल्मोनरी सैक के अंदर प्रवेश करती है। तो इसमें जो एरियल रेस्पिरेशन होता है, जब यह वाटर की सरफेस के ऊपर होता है तब इसमें लेफ्ट न्यूकल लोब जो है वो साइफन की तरह काम करती है। थैंक्स.